तो आज जो प्रश्न है, आज प्रश्न वो है जो सबके जीवन का। दुनिया में तुम किसी शत्रु से भयभीत नहीं होते, मृत्यु का भय ही अलग अलग रूप में तुम्हें भयभीत करते रहता है। अगर उसकी जड़ तक पहुंच जाओगे के माध्यम से, तो ये जो छोटी छोटी मौतें हैं, तुम्हारे पैसों की मौत, तुम्हारे घर की मौत, तुम्हारे प्रतिष्ठा की मौत, तुम्हारे मर्सिडीज की मौत, तुमने जो संग्रह किया है उसकी मौत, प्रत्येक क्षण मृत्यु के कारण ही भयभीत, जो है वो छिन्न जाए। कंस की दो पत्नियां हैं, अब तो बाद में आएगी कथा, अस्ति और प्राप्ति। इतना है और इतना भी और पाना है, और ये दो तो हम सबके पास है, हम सब कंस ही हैं। जो है सो अपना है, अभी और राम नाम जपना है, पराया माल अपना है। तो कंस का, कंस कोई बहुत बड़ा ये सिंह पूंछ लगा के, कंस एक वृत्ति है, दुर्योधन एक वृत्ति है, रावण एक वृत्ति है। और ये जो रावण का दहन होता है इसीलिए कि वो वृत्तियां हमारे भीतर न टिक पाएं, प्रतीक बहुत जरूरी है। लोग कहते हैं रावण को जलाना जरूरी है, मैं कहता हूं बहुत जरूरी है, क्योंकि प्रतीकात्मक पूजाओं को अगर भूल जाओगे तो अपने प्राचीन संस्कृति से जुड़े नहीं रहोगे। क्योंकि आज के सौ साल बाद भी एक छोटा बच्चा पूछेगा ये ये जलाया क्यों जाता है, तब रामायण का विस्तार कर पाओगे तुम, राम कथा का विस्तार कर पाओगे। बेटा ये रावण है, इसने जीवन में ऐसी ऐसी घटनाएं की थी, इसलिए अभी तक इसको जलाया जाता है। तो प्रतीक तो बहुत जरूरी। गलियों में, मोहल्लों में सरस्वती पूजा रखने वाले, दुर्गा पूजा रखने वाले, ये सब प्रणम्य है भारतवर्ष में। गणपति पूजा रखने वाले, यद्यपि इनको बहुत अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता, चंदाखोर कहा जाता है, पर याद रखना, तुम्हारे बड़े बड़े बेडरूम और ड्राइंग रूम तुम्हारी संस्कृति को बचा के नहीं रखे। अगर बचाए हैं तो यही चंदाखोर जिनको तुम कहते हो, यही बचा बचा के रखे हैं तुम्हारे भारत में दुर्गा को, काली को, शिव को, गणपति की पूजा को। यह बात और है कि किसी की विकृतियों का समर्थन नहीं किया जा सकता। भारतीय सभ्यता संस्कृति को समर्थन करती है, स्पिरिचुअलिज्म को समर्थन करती है, आध्यात्म को।